सो, नई वीडियो शुरू हो चुकी है और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं cost of living in Delhi University, यानी कि भाई दिल्ली के अंदर अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपकी कॉस्ट ऑफ लिविंग कितनी लगने वाली है, आपके एक महीने का खर्च कितना लगने वाला है, और सिर्फ एक महीना ही नहीं बल्कि आपके पूरे साल का खर्च कितना लगने वाला है। और आपको पता है कि जब हम रात में ये वीडियोस बनाते हैं, इस तरह से बैठ करके डिस्कस करते हैं, तो कोई भी ऐसी ऐसा हैवी ज्ञान नहीं होता है बहुत ज़्यादा कि ऐसे पढ़ाई करो वैसे पढ़ाई करो। इसके अंदर हम लोग बस मस्त डिस्कस करते हैं पॉजिटिव वाइब्स के साथ, और जैसे एक बड़ा भाई समझाता है उसी उसी तरह से मैं आपको चीज़ें समझाऊंगा सारी की सारी, तो मज़ा आएगा आपको वीडियो के अंदर, ठीक है। सो देखो, दिल्ली यूनिवर्सिटी एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। अब गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के हिसाब से दिल्ली यूनिवर्सिटी की फ़ीस तो काफ़ी कम है भाई, लेकिन फ़ीस फ़ीस नहीं, इसके अंदर आपके और भी खर्चे होते हैं, जैसे कि आपका रहने का खर्चा है, आपका खाने पीने का खर्चा है, इसके अलावा अगर आप थोड़ा दूर रहते हैं तो मेट्रो का खर्चा हो गया, इसके अलावा महीने के आप कुछ एक्स्ट्रा खर्चे भी करते हैं, तो सभी को मिला करके जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है वो निकल करके आती है। तो कॉस्ट ऑफ लिविंग का मतलब सिर्फ और सिर्फ आपका फ़ीस स्ट्रक्चर नहीं होता है, फ़ीस के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अब देखिए, मान लीजिए कोई ऐसी यूनिवर्सिटी है जो भाई किसी ऐसे शहर के अंदर है जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर शहर नहीं है, तो उसके अंदर क्या होगा कि आपकी फ़ीस ज़्यादा होगी लेकिन रहने का खर्चा आपका काफ़ी कम होगा, वहाँ पर रेंट वगैरह काफ़ी कम आपको मिलेंगे। लेकिन दिल्ली जैसे शहर के अंदर भाई जो कैपिटल सिटी है, इसके अंदर तो आपको पता है कि फ़ीस आपकी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के हिसाब से कम है, लेकिन रहने का जो खर्चा है, अकोमोडेशन है, वो असली महंगा खर्चा है। तो क्या खर्चा है, कैसे आपको रहना है, कितना आपको बजट पड़ने वाला है, सबसे कम खर्च में आप कैसे रह सकते हो, हर चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। सो देखिए, DU की फ़ीस की जहाँ तक बात है तो भाई आप किसी भी कॉलेज के अंदर अगर पढ़ाई कर रहे हो तो आठ हज़ार से लेकर के पच्चीस हज़ार के बीच आपकी फ़ीस लगने वाली है एक साल की। इन जनरल किसी किसी कॉलेज की किसी कोर्स की रेयर हो भी हो रेयर भी हो सकती है कि चालीस हज़ार पचास हज़ार, लेकिन मोस्टली सभी कॉलेज एंड सभी कोर्सेज की आपकी फ़ीस आठ हज़ार से लेकर के पच्चीस हज़ार ही लगती है, ठीक है। तो फीस काफ़ी कम है। अब भाई पच्चीस हज़ार रुपये जो है मोस्टली जो स्टूडेंट है वो पे कर सकते हैं, इतनी ज़्यादा फीस नहीं है पूरे एक साल की, है ना। जबकि प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की फ़ीस तो एक एक लाख, दो दो लाख या तीन तीन लाख तक फीस होती है। तो उस हिसाब से DU की फ़ीस काफ़ी कम है और आपको लगेगा कि यार काफ़ी कम खर्च के अंदर हम लोग DU के अंदर सर्वाइव कर सकते हैं, <laughs> लेकिन ऐसा नहीं है। वो आपको बताता हूँ कैसे। अब अपनी फ़ीस तो पे कर दी है, अब आपको रहना भी है भाई, अकोमोडेशन भी आपको लेनी है। चाहे आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के हॉस्टल्स ले लीजिए या फिर आप कोई पीजी ले लीजिए, आप कोई रूम ले लीजिए, फ्लैट ले लीजिए, भाई कुछ भी यहाँ पर सस्ता नहीं है। इनफैक्ट जो DU के खुद के हॉस्टल्स हैं वो भी सस्ते नहीं है भाई। अगर मान लीजिए आप किसी कॉलेज के हॉस्टल के अंदर रहते हो, आप अंडर ग्रेजुएशन में पढ़ाई कर रहे हो, for example Hansraj college eighty four thousand आपकी फ़ीस लगने वाली है एक साल की हॉस्टल की, जबकि कॉलेज की फ़ीस बीस हज़ार रुपये है, तो बीस हज़ार कॉलेज की फ़ीस है और एक मतलब अस्सी हज़ार के आसपास, एटी फोर थाउजेंड के आसपास आपकी हॉस्टल की फ़ीस है। इसी तरह से एक्जैक्टली मान लीजिए अगर आप भाई किसी दूसरे कॉलेज के अंदर पढ़ते हो, साठ हज़ार सत्तर हज़ार तो बहुत ही नॉर्मल फीस है, बहुत ही नॉर्मल, आपको हर हॉस्टल के अंदर मिल जाएगी। इस साथ साथ कुछ ऐसे भी कॉलेज हैं जहाँ पर एक लाख बीस हज़ार, एक लाख चालीस हज़ार के आसपास आपको फीस देखने को मिलती है हॉस्टल्स की। तो भाई हॉस्टल आपके प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की तरह फीस दे लेते हैं और जो कॉलेज की फ़ीस है वो काफ़ी कम होती है, ठीक है। तो यहाँ पर फीस तो आपको देखने को मिलेगी। चाहे फिर आप मान लीजिए हॉस्टल के अलावा बाहर कहीं रहते हो, ठीक है, बाहर आप पीजी लेते हो, नॉर्मल से नॉर्मल पीजी आपको दस हज़ार से बारह हज़ार के बीच पड़ेगा, नॉर्मल पीजी, राइट। उससे ज़्यादा आप देखते हो तो भाई पंद्रह सोलह हज़ार में पड़ जाएंगे आपको, लेकिन नॉर्मल पीजी आपको भाई दस से बारह हज़ार के अंदर पड़ता है, और वो भी टू सीटर, यानी कि एक रूम के अंदर दो बेड होंगे, एक बेड आपका होगा और एक बेड की फीस है ये, ना कि पूरे रूम की।
तो आपको पीजी भी इतना महँगा पड़ेगा। इसके अलावा मान लीजिए आप रूम लेते हो तो रूम आपको भाई कम से कम, मैं बिल्कुल बेस प्राइस आपको बता रहा हूँ, आठ हज़ार से शुरू होते हैं एंड आठ हज़ार का रूम आपको बहुत ही छोटा सा रूम मिलेगा, जिसके अंदर आपको भाई खाने का अलग करना पड़ेगा। आठ हज़ार के अलावा मान लीजिए आप चार हज़ार, पाँच हज़ार आप खाने का और भी करते हो तो रूम भी आपको काफ़ी महंगा पड़ता है। इसी तरह से मान लीजिए अगर भाई आप फ्लैट लेते हो, फ्लैट भी आपको टू बी एच के आप ले रहे हो तो आपको वो मोस्टली आपको पंद्रह हज़ार से शुरुआत उस फ्लैट्स की होती है। तो इस तरह से आपको फ्लैट्स पड़ेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि भाई अगर मान लीजिए आपके Delhi यूनिवर्सिटी की आपके कॉलेज की फ़ीस हम ऐड कर दें, अगर हम एक इन जनरल नॉर्मल फ़ीस आपके अकोमोडेशन की ऐड कर दें, इसके साथ साथ अगर हम एक नॉर्मल फ़ीस आपकी भाई फ़ीस क्या बोलेंगे, नॉर्मल चार्जेस आपके घूमने के, रहने के, खाने के, वो सब ऐड कर दें, तो आप लगा के चलिए कि आपका जो Delhi यूनिवर्सिटी का खर्च है भाई वो एक लाख बीस हज़ार, एक लाख तीस हज़ार के समथिंग, मतलब मैंने बहुत ही मिनिमम बताया, इससे ज़्यादा ही होने वाला है, लेकिन मिनिमम मैंने आपको बताया है। तो एक लाख बीस हज़ार, एक लाख तीस हज़ार के आसपास आपका पड़ने वाला है। बहुत नॉर्मल होता है, बहुत ही नॉर्मल, इससे ज़्यादा भी होता है, ठीक है। तो इतना तो आपका देख, आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। आप ये मत सोचिएगा कि भाई बहुत ही कम चार्जेस के अंदर हम Delhi यूनिवर्सिटी के अंदर रह सकते हैं, आराम से सब कुछ कर सकते हैं, इतना आसान काम नहीं है। अब मान लीजिए बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको भाई ये फीस काफ़ी ठीक लग रही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग होंगे, कुछ ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जो जिन्हें लग रहा होगा यार फीस काफ़ी ज़्यादा है, अब हम क्या करें, DU के अंदर पढ़ाई करें या फिर नहीं करें। तो डेफिनेटली आप पढ़ाई कीजिए, उसका मैं आपको सोल्यूशन बता देता हूँ। अब इसका सोल्यूशन ये है कि भाई मान लीजिए अगर आपको कम से कम खर्च के अंदर रहना है, ठीक है, तो कम से कम खर्च के अंदर अगर आपको रहना है तो आप एक काम कर सकते हो कि भाई Delhi यूनिवर्सिटी के जो मेन कैंपस है थोड़ा सा दूर आप रूम ले सकते हैं। जैसे नॉर्थ कैंपस है तो वहाँ पे संत नगर है, थोड़ा सा दूर है, आपको ई रिक्शा वगैरह पकड़ करके आने, आना पड़ता है हर रोज़, तो वहाँ पे रूम थोड़े सस्ते मिल जाते हैं, आपको पाँच हज़ार के अंदर रूम मिल जाएगा, आपको चार हज़ार के अंदर रूम मिल जाएगा, थोड़ा सा दूर ले लीजिए, फिर वहाँ से आपको अप डाउन करना पड़ेगा, ये आपको देखना पड़ेगा। इसके अलावा मान लीजिए अगर आप दो लोग रहते हो, थोड़ा दूर रहते हो, और आपका सस्ता पड़ जाएगा। थोड़ा सा आप अगर मान लीजिए खाना आप, आप खुद बना सकते हो तो भी आपको थोड़ा सस्ता पड़ जाएगा। तो फिर आपका लगा चलिए कि सत्तर से अस्सी हज़ार के बीच भी आप अपना पूरा एक साल जो है वो निकाल सकते हैं। तो डिपेंड करता है कि यार कहाँ पर आप रह रहे हो, कितनी दूर आप रह रहे हो कैंपस से, तो उसके हिसाब से भी जो आपका रेंट है वो डिफर करता है, ठीक है। तो लेकिन फिर भी इन जनरल मैंने आपको बता दिया कि अगर भाई आप एक मिडिल क्लास फैमिली से हो, अगर आप नॉर्मल फैमिली से हो, तो आपका एक महीने का जो खर्चा है कम से कम बता रहा हूँ भाई दस से बारह हज़ार आपका लगने वाला है। और अगर आप किसी तरह से मान लीजिए जुगाड़ करके कहीं दूर दूर रहते हो तो, तो भी आपका जो एक महीने का खर्चा है वो आपका सात आठ हज़ार तो आपका लगने ही वाला है, ठीक है। तो ये है भाई Delhi यूनिवर्सिटी की Cost of Living. बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि सिर्फ DU के अंदर तो चलो फीस तो काफ़ी कम है, आराम से मस्त रहेंगे, तो ऐसा नहीं है भाई, दिल्ली है, दिल्ली और शहर जो है काफ़ी अलग है। और हाँ एक चीज़ और कि यार वहाँ के जो मकान मालिक होते हैं दिल्ली वाले, वो थोड़े से ऐसे गुस्सेल भी होते हैं ज़्यादातर, कुछ कुछ अच्छे भी होते हैं लेकिन ज़्यादातर ऐसे होते हैं। और उनके छोटे छोटे रूम होते हैं यार, इतना छोटा रूम होता है कि आपके शहर के अंदर जो आपके घर के अंदर बाथरूम होता है ना, उतने तो रूम होते हैं और उन पर वो बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे अकड़ दिखाते हैं। <laughs> और फिर आपको हंसी भी आती है कि यार इतना छोटा सा रूम है, इतने पैसे मैं पे कर रहा हूँ, उसके बाद ये लोग अकड़ भी दिखा रहे हैं कि भाई इतना रूम तो हमारे वाले शहर के अंदर बाथरूम्स के होते हैं। <laughs> तो मतलब <laughs> लेकिन हाँ यही Cost of Living है Delhi Delhi University की, तो आप पहले से इसके बारे में अवेयर रहना। बाकी ये है कि चाहे आप मिडिल क्लास से हैं या फिर आप लोअर मिडिल क्लास से भी आप रह सकते हो, आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा, थोड़ा दूर ले लीजिएगा आप। लेकिन हाँ ऐसा मत सोचना कि यार ये तो बहुत ज़्यादा हो गया, हम कैसे रहेंगे। रह सकते हो, थोड़ा दूर आपको देखना पड़ेगा, बस आपको ये आपको दिक्कत आएगी, ठीक है। बाकी थोड़ा सा अगर आप और सस्ता लेंगे, आप कैंपस के अंदर लेना चाहोगे तो फिर रूम की हालत थोड़ी सही नहीं मिलेगी। बाकी तो ठीक ही है <laughs> राइट। इसके अलावा एक चीज़ चलो मैं बता देता हूँ एक और, जैसे जो आप अक्सर सुनते हो ना कि नॉर्थ कैंपस, साउथ कैंपस, ये कैंपस, वो कैंपस, तो भाई जो कैंपस की सड़कें हैं वो काफ़ी बढ़िया होती हैं। जो रहने की जगह होती है अकोमोडेशन वाली, वो जो गलियाँ होती हैं भाई, पतली पतली गलियाँ होती हैं, हर जगह पे गोबर ही गोबर पड़ा होता है। तो ऐसा आप इमेजिन मत करना कि बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाला है, ऐसा कुछ नहीं होता है। मतलब खासकर नॉर्थ कैंपस जो कि पुरानी दिल्ली जहाँ पर है उस तरफ है थोड़ा सा, तो नॉर्थ कैंपस जहाँ पर है भाई वो तो आपको बिल्कुल रहने वाला जो एरिया है वो तो ऐसा ही मिलने वाला है, आपको बिल्कुल पतली पतली गलियाँ ही मिलने वाली हैं। एक दो कमला नगर की मार्केट थोड़ी सी ठीक है, बाकी तो बहुत ही मतलब जो इमेजिन मत करना कि बहुत ही बढ़िया होने वाला है, ठीक है। <laughs> तो ऐसा ही होता है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर और हम डिस्कस करेंगे, और भी अगर आप बता दीजिए आप कमेंट्स के अंदर कि आप क्या डिस्कस करना चाहते हो तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। So bye bye and tata.